सिंदूर लगाने का क्या है सही तरीका? सुहागिन महिलाएं न करें ऐसी गलती। हिंदू धर्म में सिंदूर को महिलाओं के लिए बहुत पवित्र माना जाता है। शादीशुदा महिलाओं के लिए क्योंकि सिंदूर को सुहाग की निशानी माना जाता है। हिंदू धर्म में विवाह तभी संपन्न होता है जब दूल्हा दुल्हन की मांग में सिंदूर भरता है। ऐसा माना जाता है कि सिंदूर लगाने से सुहाग हमेशा सुरक्षित रहता है। शास्त्रों में सिंदूर लगाने के कुछ नियम बताए गए हैं। आइए जानते हैं क्या है सिंदूर लगाने के सही तरीका। कब लगाना चाहिए सिंदूर? ऐसा कहा जाता है कि विवाहित महिलाओं को पूजा के दौरान अपने माथे पर सिंदूर जरूर लगाना चाहिए। हिंदू धर्म के अनुसार महिलाओं को रविवार, सोमवार और शुक्रवार को अपने बाल धोने चाहिए और सिंदूर लगाना चाहिए। पति की लंबी उम्र के लिए महिलाएं करवा चौथ, वट सावित्री पूजा और तीज जैसे कई तरह के व्रत रखती हैं। ऐसे में इन व्रतों के दौरान सिंदूर अवश्य लगाना चाहिए। यह व्रत विवाहित महिलाओं के लिए बहुत शुभ माना जाता है। सिंदूर लगाने से पहले करें ये काम। मान्यता के अनुसार माता पार्वती भगवान शिव को सिंदूर लगाती थी, इसलिए मां को सिंदूर चढ़ाया जाता है। सिंदूर लगाने से पहले मां गौरी को सिंदूर अवश्य अर्पित करना चाहिए। मान्यताओं के अनुसार मां गौरा पर चढ़ाया गया सिंदूर लगाने से अखंड सौभाग्य का वरदान मिलता है। ऐसे लगाएं सिंदूर। शास्त्रों के अनुसार जो महिलाएं अपनी मांग में लंबा सिंदूर लगाती हैं, उनके पति को बहुत सम्मान मिलता है। शादीशुदा महिलाओं को हमेशा नाक की सीध में सिंदूर लगाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि टेढ़ा सिंदूर लगाने से पति की किस्मत खराब हो सकती है। विज्ञान की दृष्टि से लाभ। पुरुषों की तुलना में महिलाओं का ब्रह्मरंध्र यानी मस्तिष्क का ऊपरी भाग बहुत संवेदनशील और कोमल होता है। यह वह जगह है जहां महिलाएं सिंदूर लगाती हैं। सिंदूर में मौजूद तत्व यहीं से शरीर में मौजूद विद्युत ऊर्जा को नियंत्रित करता है। यह बाहरी दुष्प्रभावों से भी बचाता है। सिंदूर में पारा धातु की अधिकता होती है, जिससे चेहरे पर झुर्रियां नहीं पड़ती। इससे महिलाओं की बढ़ती उम्र के लक्षण नजर नहीं आते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और भी ऐसी ही आपके नाम से जुड़ी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।